Good morning students, I am Arti. I am going to teach chapter 5 multiplication for class 3. Students, आज के क्लास में मैं आपको एक्सरसाइज 5.2 समझाऊंगी। तो सबसे पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, fill in the blanks using multiplication facts. आपको ये फिल इन द ब्लैंक्स को फिल करना है मल्टीप्लिकेशन फैक्ट्स के द्वारा। जैसे five into seven equal to कह रहा है यहाँ पे fill in the blanks into five, यानी यहाँ पे क्या फिल होगा इसके इक्वल टू में, तो इसको इक्वल टू करना है, इसके इक्वल टू में इसको करना है। तो आप देख रहे हो कि यहाँ फाइव इंटू सेवन था, जिसमें से आपको फाइव यहाँ दिया हुआ है राइट साइड में, तो अब यहाँ पे हम क्या डालेंगे जो इसके इक्वल टू में हो जाएगा, तो हम सेवन यहाँ डालेंगे तो सेवन इंटू फाइव हो जाएगा, क्योंकि ये फाइव इंटू सेवन था तो सेवन इंटू फाइव दोनों इक्वल हो जाएगा। तो इस तरह से आपका ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब है ट्वेल्व इंटू ज़ीरो, तो मैंने आपको बता दिया है कि ज़ीरो से अगर हम किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा प्रोडक्ट ज़ीरो ही आता है। फिर अब देखो नाइनटीन इंटू यहाँ पे fill in the blanks equal to nineteen, यानी कितना से इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे जो यहाँ पे नाइनटीन जाएगा। तो मैंने आपको पिछले वीडियो में भी ये बता दिया है, तो वो भी बन जाएगा आपसे। तो ये जितने भी क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हैं ये आपसे बन जाएंगे। अब question number second, students table किसी को भी याद करने में थोड़ी सी कठिना कठिनाई होती है, उसके लिए एक पैटर्न यहाँ पे बना हुआ है जो मैं आपको समझाऊंगी ताकि आप, आप टेबल आसानी से याद कर सकें। सपोज़ ट्वेल्व का टेबल लिखना है और याद करना है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, वन से लेकर टेन तक लिख देंगे। उसके बाद इंटू ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व, जिसका भी टेबल लिखना हो, अगर अभी जैसे ट्वेल्व का टेबल लिखना है तो इंटू ट्वेल्व सारे सारे में करते चले जाएंगे। जैसे कि आप देख रहे हो one into twelve, two into twelve, three into twelve, इस तरह से यहाँ तक आप देख रहे हो टेन इंटू ट्वेल्व तक है। आप देख रहे हो यहाँ कि वन ट्वेल्व जा ट्वेल्व, टू ट्वेल्व जा ट्वेंटी फोर, थ्री ट्वेल्व जा थर्टी सिक्स, और इसी तरह से फोर फोर ट्वेल्व जा हो जाएगा यहाँ पे फोर्टी एट, फाइव ट्वेल्व जा हो जाएगा आपको सिक्सटी। इस तरह से यहाँ पे आप बना लोगे। और यहाँ पे जैसे यहाँ पे ट्वेल्व था इसका प्रोडक्ट, तो यहाँ ten plus two equal to twelve, twenty four था तो twenty plus four equal to twenty four, thirty six तो thirty plus six equal to thirty six, forty eight तो forty plus eight equal to forty eight, यहाँ पे सिक्सटी इसका प्रोडक्ट है तो fifty plus ten equal to sixty. इस तरह से स्टूडेंट्स हम इसको पूरा बनाएंगे, आपको बनाना है। तो ये क्वेश्चन नंबर टू भी आपसे बन जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। कह रहा है in each group circle the odd one out, this is one is done for you. जैसे इसमें कह रहा है आपको कि ऑड नंबर जो भी है उसको सर्कल करो, एक आपके लिए किया हुआ है। जैसे यहाँ पे टू इंटू सिक्स, तो हम जानते हैं कि two into six equal to कितना होता है ट्वेल्व। फिर थ्री इंटू फोर, तो three into four equal to भी ट्वेल्व होगा।
फिर फोर इंटू थ्री तो four into three equal to भी ट्वेल्व होगा, six into two equal to भी ट्वेल्व, लेकिन five into ten equal to twelve नहीं होगा, five into two equal to ten होगा। जबकि इस सारे का प्रोडक्ट जो है, इस सारे का प्रोडक्ट आता है ट्वेल्व, लेकिन इसका टेन है। तो स्टूडेंट्स यही ऑड नंबर हो गया, तो इसको हम सर्कल करेंगे। इसी तरह से हम इसमें भी फिर देखेंगे, क्वेश्चन नंबर बी देखते हैं। Six into four equal to twenty four, eight into three equal to twenty four, five in five into nine equal to forty five, twelve into two equal to twenty four, four into six equal to twenty four. तो आप देख रहे हो कि ये जो है सारे इसको फाइव इंटू नाइन को छोड़ के बाकी ये चारों जो है इसका प्रोडक्ट सेम है, लेकिन इसका अलग है, तो ये ऑड हो गया, तो इसको हम सर्कल कर देंगे। इसी तरह आपको ऑड नंबर भी बनाने हैं। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। स्टूडेंट्स कह रहा है कि multiply and write the product, कह रहा है मल्टीप्लाई करो एंड प्रोडक्ट लिखो। तो 19 को हम 11 से मल्टीप्लाई करेंगे और उसका प्रोडक्ट लिखेंगे। आपको मैंने बताया पिछले वीडियो में कि जो रिजल्ट्स आते हैं वही प्रोडक्ट होते हैं। तो 19 को हम 11 से मल्टीप्लाई करेंगे। इसी तरह से सबको मल्टीप्लाई करना है और बहुत ही ईजी है, आपको 11 से दिया गया करने को, तो आप करना और इसका प्रोडक्ट लिखना। अब मैं नेक्स्ट क्लास में आपको इसके आगे बताऊंगी। Thank you.